Hello everyone and a very warm welcome to SEEKHSHA. So, uh, guys, this is lecture number 4 of auditing and इसके अंदर हमने qualifications and disqualifications of auditors देखना है। इंपॉर्टेंट लेक्चर है, दो काफ़ी शॉर्ट लेक्चर रहेगा, बहुत ज़्यादा लंबा लेक्चर नहीं है, बट जितने भी पॉइंट्स हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट है। हर पॉइंट में से आपसे डायरेक्टली, uh, जो है, uh, क्वेश्चन, uh, पूछा जा सकता है, तो बहुत ध्यान से इन पॉइंट्स को समझेंगे और कोशिश करेंगे कि लेक्चर के दौरान ही इसको याद कर लें। एंड PDF फाइल्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप एक्सप्लोर कर सकते हैं, अ, Free Sample Test एक्सप्लोर कर सकते हैं जो अवेलेबल है। एमसीक्यू कॉम्बो कोर्स है, अ, बेटा available. Industrial relation, labour law, social security, GAP, अ, के इसमें आपको एमसीक्यूज मिलते हैं प्रैक्टिस करने के लिए। सो टेस्ट फॉर्म में होते हैं, आप टेस्ट दे करके उनके सोल्यूशंस देख सकते हैं। एंड इसमें आपको PDF भी आ जाएंगे, जो भी, अ, यूट्यूब के लेक्चर्स हैं उनका PDF भी इसके अंदर इंक्लूडेड होता है, तो वो अलग से लेने की जरूरत नहीं है। UPSC EPFO is the code that you can use for 50% off. Okay, चलिए फटाफट से आ जाते हैं सबसे पहले Qualification of Auditor के ऊपर। तो Qualification के बारे में हमने पहले भी, अ, देखा था, जो आपके कंपनीज एक्ट के सेक्शंस के अंदर मेंशन्ड है। सेक्शंस एज सच याद करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो Qualification से रिलेटेड प्रोविजन यहाँ पर आपको इन दो, अ, सेक्शंस के अंदर, अ, 141 सबसेक्शन 1 और सेक्शन 141 सबसेक्शन 2 के अंदर देखने को मिलता है। तो अगर आप एक इंडिविजुअल को अपॉइंट कर रहे हो एज अ ऑडिटर, एक सिंगल पर्सन को एज अ ऑडिटर अपॉइंट कर रहे हो, तो उसका Qualification क्या है कि उसके पास चार्टर्ड अकाउंटेंट का जो, अ, सर्टिफिकेट है वो होना चाहिए, सी होना चाहिए बंदा, ठीक है, चार्टर्ड अकाउंटेंट होना चाहिए, तभी आप उसको एज अ ऑडिटर बना सकते हो। अगर आप किसी फर्म को अपॉइंट कर रहे हो, ठीक है, फर्म होती है ना, जैसे बिजनेस फर्म्स होती हैं, ऑडिटिंग फर्म्स होती हैं, जहां पर एक सिंगल बंदा नहीं है, वहां पर मल्टीपल पार्टनर्स हैं, तो उस केस में क्या होना चाहिए, जो मेजॉरिटी पार्टनर्स है ना, दे शुड बी सीए, ठीक है, they should be CA, majority partners CA होनी चाहिए। ये जो majority of partners practising in India are qualified for appointed as aforesaid लिखा है ना, इसका मतलब यही है कि they should be CA, majority partner CA होने चाहिए। जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया था कि यार अगर 5 बंदे हैं, 5 पार्टनर हैं फर्म के अंदर, तो 5 में से मेजॉरिटी यानी कि कम से कम 3 बंदे सीए होने चाहिए, तभी आप उस फर्म को ऑडिटर, अ, एज अ ऑडिटर अपॉइंट कर सकते हो, ठीक है। दूसरा, इसके अंदर फर्म के केस में ही जो पॉइंट आपने याद रखना है, ठीक है, अब कोई फर्म है और आपने उसको एज अ ऑडिटर अपॉइंट कर लिया, ठीक है, तो उस केस में देखो, म-, अब मैं अपने इसी एग्जाम्पल के ऊपर चलता हूं कि 5 पार्टनर हैं, उसमें से 3 ऑडिटर हैं, अ, 3 सीए हैं, 2 नॉन सीए हैं, 3 सीए हैं, 2 नॉन सीए हैं। तो जब रिपोर्ट ऑडिट होगी, ठीक है, जो ऑडिटेड रिपोर्ट होगी उस पे जो साइन होने चाहिए वो जो चार्टर्ड अकाउंटेंट है ना उसी के हो सकते हैं, नॉन सीए पार्टनर के, अ, साइन उसके ऊपर नहीं चलेंगे। तो चार्टर्ड अकाउंटेंट के पास ही ऑथराइजेशन होगा कि वो साइन कर सके और एक्ट कर सके on the behalf of the firm, non CA partner के पास वो राइट नहीं होगा। ये भी आपने ध्यान में रखना है फर्म के केस में। तो Qualification बड़ी सिंपल सी है कि सीए होना चाहिए बंदा।
अब आ जाती है बात Disqualification की। तो देखो, एक तो आप कहोगे कि सर जो सीए नहीं है वो ऑटोमेटिकली Disqualification हो गया, लेकिन यहाँ पर हम जो Disqualification की बात कर रहे हैं सेक्शन 141 सब सेक्शन 3 के अंदर, ये नेगेटिव सेंस में हम बोलते हैं। बेसिकली नेगेटिव सेंस का क्या मतलब हो गया कि देखो यहाँ पर Disqualification बंदा चाहे सीए भी है, उसके पास चार्टर्ड अकाउंटेंसी भी है, उसके बावजूद वो जो है, अ, आपका, अ, डिस्क्वालीफाई हो जाएगा इन सर्टन केसेस। तो मेनली उन केसेस को हम यहाँ पर देखते हैं, ठीक है। तो उनमें क्या-क्या केसेस आ जाते हैं, एक-एक पॉइंट को देखेंगे एक-एक करके, एंड काफ़ी ध्यान से इसको समझना है। सबसे, अ, पहले तो कोई भी body corporate other than a limited liability partnership, LLP तो ऑडिटिंग फर्म हो सकती है, लेकिन अगर कोई ऑडिटिंग फर्म बोले कि मैं एक बॉडी कॉर्पोरेट के फॉर्म में रजिस्टर्ड हूँ, तो वो आप उस बॉडी कॉर्पोरेट को एज अ ऑडिटिंग फर्म आप नहीं अपॉइंट कर सकते। कोई कंपनी किसी दूसरे बॉडी कॉर्पोरेट को एज अ ऑडिटिंग फर्म नहीं अपॉइंट कर सकते। सिर्फ आप एक लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप को जो एलएलपी एक्ट 2008 के अंदर रजिस्टर्ड है, सिर्फ उसको as a auditing firm appoint कर सकते हो, या इंडिविजुअल को, किसी बॉडी कॉर्पोरेट को नहीं कर सकते, ठीक है। जिस कंपनी के अकाउंट्स ऑडिट होने हैं उसी कंपनी का कोई ऑफिसर या कोई एम्प्लॉय को आप एज ऑडिटर नहीं अपॉइंट कर सकते। हो सकता है उस कंपनी के अंदर सीए एज ऑफिसर्स अपॉइंटेड हो, एज एम्प्लॉयज अपॉइंटेड हो, आप बोलो कि ले भाई तू ही ऑडिट कर दे, तो वो पॉसिबल नहीं है। इंडिपेंडेंट पर्सन होना चाहिए, क्योंकि वो तो हमने लेक्चर नंबर 1 के अंदर ही देख लिया था, ठीक है। A person who is a partner और who is in the employment of an officer और एम्प्लॉय ऑफ द कंपनी, ठीक है। अब फॉर एग्जांपल कोई फर्म है जिसको आप एज अ ऑडिटिंग, अ, फर्म अपनी अपॉइंट करना चाहते हो अकाउंट्स ऑडिट करने के लिए, उस ऑडिटिंग फर्म का कोई भी एक पार्टनर जो है वो उस कंपनी की एम्प्लॉयमेंट में है, तो आप ये नहीं बोल सकते कि नहीं जी, अब फॉर एग्जांपल दो लोग हैं एक्स और वाई, दो पार्टनर हैं, ठीक है, दोनों सी हैं, वाई जो है वो कंपनी के अंदर काम भी कर रहा है एज एन एम्प्लॉय, लेकिन आप ये क्लेम करो कि नहीं जी जो ऑडिट करेगा ना अकाउंट्स वो एक्स करेगा और एक्स साइन करेगा, नहीं, तो ये फर्म ही डिस-, डिस्क्वालीफाई हो जाती है। तो आप इस फर्म को एज अ ऑडिटिंग फर्म नहीं अपॉइंट कर सकते, ठीक है जी। नेक्स्ट आ जाता है अ पर्सन हु और हिज रिलेटिव और पार्टनर, बंदा खुद से या उसका कोई रिलेटिव या उसका कोई पार्टनर, पार्टनर यहाँ पर वाइफ की बात नहीं हो रही है, यहाँ पर पार्टनरशिप फर्म के पार्टनर की बात हो रही है, ठीक है जी। तो अगर बंदे का किसी भी तरह का कोई इंटरेस्ट है कंपनी के अंदर, यानी कि वो कोई सिक्योरिटीज होल्ड कर रहा है, शेयर्स होल्ड कर रहा है कंपनी के या उस कंपनी के सब्सिडियरी के, ठीक है, या किसी एसोसिएट कंपनी के, ठीक है, जैसे एक्स की एसोसिएट कंपनी वाई हो गई फॉर एग्जांपल, या कोई सब्सिडियरी होल्डिंग कंपनी है, ठीक है, तो उस केस में अगर वो बंदा खुद से कोई शेयर होल्ड कर रहा है, उसके पास शेयर्स हैं उस कंपनी के, तो वो या उसके पार्टनर के पास शेयर्स हैं, तो आप उसको एज अ ऑडिटिंग फर्म या ऑडिटिंग इंडिविजुअल नहीं अपॉइंट कर सकते। हाँ, रिलेटिव्स के केस में हम थोड़ी सी एग्जेम्पशन दे देते हैं। रिलेटिव्स के केस में एक लाख रुपए तक के अगर शेयर्स हैं तब तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर रिलेटिव एक लाख रुपए से ऊपर के शेयर्स होल्ड कर रहा है, एक लाख रुपए से ऊपर की सिक्योरिटीज होल्ड कर रहा है, तो फिर उस केस में आप अगर रिलेटिव के पास फॉर एग्जांपल दो लाख रुपए के शेयर है, तो उस रिलेटिव का जो भी ऑडिटिंग फर्म के साथ जिसके साथ भी वो एसोसिएटेड है या जिस बंदे का वो रिलेटिव है, वो एज अ ऑडिटर नहीं अपॉइंट हो सकता। एक लाख रुपए तक की यहाँ पर हम एग्जेम्पशन देते हैं, ठीक है। दूसरा, एज अ पर्सन या किसी रिलेटिव के पास या किसी पार्टनर के पास लोन ले रखा है किसी तरह का कंपनी से या कंपनी की सब्सिडियरी से या कंपनी की होल्डिंग या एसोसिएट कंपनी से, ठीक है, okay, in excess of rupees five lakh, five lakh rupees तक के लोन को कोई बात नहीं, हम एग्जेम्पशन दे देते हैं। फाइव लाख रुपीज तक का लोन है तो भी आप जो है चार लाख का, तीन लाख का, साढ़े चार लाख का ऐसे अगर लोन है तो आप एज अ ऑडिटर अपॉइंट कर सकते हो। लेकिन अगर पाँच लाख रुपए से ऊपर का लोन है, वेदर उस बंदे के ऊपर खुद जिसको आप ऑडिटर अपॉइंट करना चाहते हो, उसके पार्टनर के ऊपर या उसके रिलेटिव के ऊपर अगर पाँच लाख रुपए से ऊपर का लोन है तो उसको एज अ ऑडिटर आप अपॉइंट नहीं कर सकते, ठीक है। एक तो हो गया खुद से लोन लेना, एक होता है कि किसी दूसरे ने लोन लिया है, किसी थर्ड पर्सन ने लोन लिया है कंपनी से या कंपनी की सब्सिडियरी से या कंपनी की होल्डिंग या एसोसिएट कंपनी से, और उस लोन के लिए, उस थर्ड पर्सन के लोन के लिए आपने गारंटी प्रोवाइड की है, आपने पर्सन ने या उसके रिलेटिव ने या उसके पार्टनर ने गारंटी प्रोवाइड की है, और जो लोन है जिसके लिए गारंटी प्रोवाइड की गई है वो एक लाख रुपए से ज्यादा है, तो उस केस में भी आप ऑडिटर नहीं बन सकते, आप डिस्क्वालीफाइड हो, ठीक है। ये तीनों पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट हैं, ध्यान से आ, समझना है इनको। एक बार दोबारा से मैं आ, इसको समराइज कर रहा हूं कि कोई भी पर्सन या उसका रिलेटिव या उसके पार्टनर के एसोसिएशन की यहाँ पर बात हो रही है। किस वे में एसोसिएशन? पहला पॉइंट कहता है कि अगर सिक्योरिटी होल्ड कर रहे हो as a person, as a CA या आपका पार्टनर, अगर आप सिक्योरिटी होल्ड कर रहे हो तो आप बिल्कुल एलिजिबल नहीं हो ऑडिटर बनने के लिए या ऑडिटिंग फर्म बनने के लिए। हाँ, उस पर्टिकुलर पर्सन के रिलेटिव या पार्टनर के रिलेटिव्स एक लाख रुपए तक के शेयर जो है वो होल्ड कर सकते हैं, सिक्योरिटीज होल्ड कर सकते हैं। एक लाख रुपए से ऊपर अगर रिलेटिव के पास भी है तब भी वो फर्म या वो इंडिविजुअल एलिजिबल नहीं रहेगा to be the auditor of that particular company, ठीक है। अगर कंपनी से लोन लिया हुआ है और वो लोन पांच लाख रुपए से ऊपर का है तो अगेन डिस्क्वालीफाइड। अगर किसी पर्टिकुलर थर्ड पर्सन के लिए गारंटी प्रोवाइड की है और जो गारंटी प्रोवाइड की है वो एक लाख रुपए से ऊपर के लोन के लिए है तो भी Disqualification हो जाएगा, ठीक है। ये सारे बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, ध्यान रखने हैं। ये एक लाख, पांच लाख, एक लाख की लिमिट्स भी याद रखनी है।
नेक्स्ट पॉइंट आ जाता है जी, अ पर्सन और अ फर्म, ठीक है, पर्सन और अ फर्म, या तो पर्सन इंडिविजुअल के केस में, और अगर आप किसी फर्म को as a auditing firm hire करना चाहते हो तो उस केस में बिजनेस रिलेशनशिप नहीं होना चाहिए किसी भी तरह का कंपनी के साथ, या उसकी सब्सिडरी के साथ, या उसकी होल्डिंग या एसोसिएट कंपनी के साथ किसी भी तरह का आपका बिजनेस रिलेशनशिप नहीं होना चाहिए। बिजनेस रिलेशनशिप क्या हो, हो सकता है? फॉर एग्जाम्पल ये जो पर्सन है या ये जो फर्म है, इनकी कोई और जो ऑडिटिंग फर्म है इसकी कोई सब्सिडरी फर्म है, और वो सब्सिडरी फर्म किसी टाइप का रॉ मटेरियल प्रोवाइड करती है, और ये रॉ मटेरियल डायरेक्टली जिस कंपनी के अकाउंट्स ऑडिट होने हैं उस कंपनी को रॉ मटेरियल जाता है, तो बिजनेस रिलेशनशिप हो गया ना। तो अगर बिजनेस रिलेशनशिप है तो भी आप, अ, जो है ऑडिटर नहीं बन सकते उस पर्टिकुलर कंपनी के, आप डिस्क्वालीफाइड हो, ठीक है। As a person, as a CA, अगर आपका कोई रिलेटिव डायरेक्टर है एक पर्टिकुलर कंपनी के अंदर, ठीक है, या की मैनेजीरियल पर्सनल है, की मैनेजीरियल पोस्ट होल्ड करता है उस कंपनी में, तो उस कंपनी के आप ऑडिटर नहीं बन सकते, ठीक है जी। उसके बाद जी दूसरा केस, ये जो लंबा सा पॉइंट है ये क्या बोलता है, ये बेसिकली ये बोलता है कि आप ज्यादा से ज्यादा 20 कंपनीज को ऑडिट कर सकते हो, ठीक है, 20 कंपनीज को ऑडिट कर सकते हो। अगर आप 20 से 21वीं कंपनी लेते हो तो उस केस में आप डिस्क्वालीफाइड हो। तो it can not be more than 20 companies, ये पॉइंट आपने ध्यान में रखना है। तो अगर आप इसको रीड करोगे, a person who is in full time employment elsewhere और a person और a partner of a firm holding appointment as its auditor, if such person or partner is at the date of such appointment or reappointment holding appointment as auditor of more than 20 companies, तो अगर 20 कंपनीज से ज्यादा है तो आप डिस्क्वालीफाई हो जाओगे, ठीक है जी। अगर आप कन्विक्ट हो किसी ऑफेंस इन्वॉल्विंग फ्रॉड, फ्रॉड के किसी ऑफेंस में कोर्ट के ऊपर आपके ऊपर मुकदमा चला और कोर्ट ने आपको सजा सुना दी, तो आप डिस्क्वालीफाइड हो। और ये Disqualification हर कंपनी के लिए है, फिर तो ये किसी कंपनी में आप ऑडिटर नहीं बन सकते। और आप ऑडिटर फिर कब बन पाओगे? जब आपकी कन्विक्शन हुई है, कन्विक्शन अनाउंस होने के 10 साल बाद। जब तक 10 साल कंप्लीट नहीं हो जाते एटलीस्ट, तब तक आप किसी फर्म में ऑडिटर नहीं बन सकते हो, ठीक है जी। और उसके बाद कोई पर्सन खुद या उसकी सब्सिडरी या एसोसिएट कंपनी अगर वो कंसल्टिंग या स्पेशलाइज सर्विसेज के अंदर इन्वॉल्व है, जो सेक्शन 144 के अंदर मेंशन्ड है, तो अगर कंसल्टिंग या स्पेशलाइज सर्विसेज के अंदर डील किया जा रहा है तो उस केस में भी पर्सन जो है या उसकी जो कंपनी है वो डिस्क्वालीफाइड हो जाती है to become the auditor. Okay, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आपका रहेगा।
एंड नेक्स्ट और लास्ट पॉइंट इसके अंदर क्या आ जाता है कि अगर कोई भी पर्सन जो अपॉइंट हुआ था और वो Disqualification के अंडर आ जाता है, ऐसा हो सकता है कि अपॉइंटमेंट के बाद डिस्क्वालीफाई हो, वो एक बार अपॉइंटमेंट हो गई हो और बाद में Disqualification हो, जैसे बिजनेस रिलेशनशिप बाद में क्रिएट हो गया तो वो ऑटोमेटिकली फिर डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। तो उस केस में क्या होगा, जैसे ही वो Disqualification होगी वैसे ही उसको अपना ऑफिस खाली करना पड़ेगा और जो वैकेंसी क्रिएट होगी वो कैजुअल वैकेंसी डीम की जाएगी। It will deem to be a casual vacancy. Casual vacancy क्या होता है वो सारी डिस्कशन हम ऑलरेडी कर चुके हैं, और कैजुअल वैकेंसी के केस में किस तरीके से फिर ऑडिटर को अपॉइंट किया जाएगा वो भी हम डिस्कस कर चुके हैं। तो अगर Disqualification होती है और सीट खाली होती है तो that will be treated as a casual vacancy, ये भी आपने ध्यान में रखना है। So this is it guys, this was about the qualifications and disqualifications of auditors. I hope you guys enjoyed it and, uh, we'll end the lecture over here. Do subscribe and share the channel guys. See you in the next class.